नमस्कार दोस्तों, मैं सोनम जैन और आप सभी देख रहे हैं S J Sonam. S J Sonam channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की कहानी पड़ोसी की बहू। यदि आप सभी को मेरे द्वारा लिखी गई ये कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उसी से मिलेंगी आप सभी को मेरी आने वाली हर कहानी की नोटिफिकेशन। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप जानते हैं जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई kahaniyan लिखने के लिए प्रेरणा, और कहानी को अपनों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। अरे सविता, कहाँ है तू? बिमला जी सविता जी के घर आकर उन्हें बुलाते हुए कहती। तभी सविता जी की बहू पारू वहाँ आती और कहती, काकी जी आप बैठी, माँ जी अपने कमरे में ही थोड़ी देर में आती हैं। ठीक है बहू, तू जा। पारुल रसोई में जाकर काम करने रखती और सविता जी बाहर आती, बिमला को देखते ही साथ कहती, वाह बिमला, तेरे गले में ये हार तो बहुत सुंदर लग रहा है। तभी बिमला जी ने कहा, मेरी बहू मेरे लिए लेकर आई है, तू तो जानती है मेरी बहू मेरी कितनी केयर करती है, मेरे लिए कभी भी कुछ खरीदने के पहले पैसे नहीं देखती। मेरी बहू तो घर में कोई मेहमान आए तो चाय और पानी लेकर आ जाती है, लेकिन तेरी बहू तो नजर भी नहीं आ रही है। क्या सिर्फ तेरी बहू का काम दरवाज़ा खोलने का है? इस पर सविता जी ने कहा, हर कोई तेरी तरह नसीब वाला तो नहीं होता कि इतनी अच्छी बहू मेरे, एक तेरी बहू है जो तेरी इतनी केयर करती है और एक मेरी बहू जो मुझे पानी तक की ना पूछे। तभी वहाँ पारुल चाय और पानी लेकर आती और कहती, माँ जी मेरे दस हाथ नहीं है कि मैं एक साथ कई काम कर सकूँ। तेल गर्म हो रहा था, सब्जी भी फ्राई करनी थी, इसलिए थोड़ी देर हो गई। और बिमला से कहती, काकी जी आप पानी पीजिए। तभी सविता जी गुस्से में अपनी बहू की तरफ देखती और फिर उन्हें याद आता कि वह अपना पर्स कमरे में भूल गई हैं और सविता जी अपने कमरे में पर्स लेने के लिए जाती। पारुल वहाँ से जाने ही वाली थी कि बिमला पारुल को रोकते हुए कहती, बहू तूने सही कहा, तेरे दस हाथ थोड़ी ना आए, पानी तो सविता भी लेकर आ सकती थी, लेकिन वह कोई काम करना ही कहाँ चाहती है। वही तो पहले भी कहती थी, बेटी की शादी हो जाने दो, उसके बाद तो मैं एक कटोरी उठा कर ना रखूं, पर मैं तो अपनी बहू के हर काम में हाथ बटाती हूँ। आखिर बहू भी तो बेटी समान होती है और तू कोई मशीन थोड़ी ना है जो दिन रात काम करती रहे। हाँ काकी जी, यह तो आप सही कह रही हैं, लेकिन मेरी किस्मत आपकी बहू की तरह कहाँ है जिसे इतनी अच्छी सास मिले। सच में आपकी बहू तो नसीब वाली है, जो आप जैसी सास मिली। वह मेरी सब्जी जल जाएगी, मैं रसोई में जाती हूँ, वरना मेरी सास मुझ पर फिर चिल्लाएंगी और कहती, आप तो अपनी बहू पर बात बात पर नाराज़ नहीं होती होंगी। बिमला कहती, गलती तो इंसान से ही होती है, नाराज़ होने का क्या फ़ायदा। बहू तू जा रसोई में, वरना सब्जी जल गई तो तेरी सास तो पूरा घर सिर पर उठा लेगी। पारुल वहाँ से रसोई में चली जाती और सविता जी अपना पर्स लेकर बाहर आती। तभी बिमला कहती, तेरी बहू की जबान है या कैंची, कितनी लंबी चलती है, मेरे ही सामने तेरा अपमान करने लगी। मेरी बहू की तो हिम्मत भी ना हो किसी बाहर वाले के सामने बोलने की, और तेरी बहू तो तेरी फटाफट बुराई करती है। थोड़ी रकाम दे अपनी बहू पर, वरना हाथ से निकल जाएगी। तब सविता जी ने कहा, इसे तो मैं आकर देखती हूँ, जल्दी चल वरना हमें देर हो जाएगी। कहकर बिमला और सविता वहाँ से चली जाती। सविता अपनी बहू से कहती, घर का दरवाज़ा बंद कर ले। पारुल घर का दरवाज़ा बंद कर लेती। वैसे बिमला थी तो सविता जी की पड़ोसन, और कहते हैं पड़ोसी सुख और दुख के साथी होते हैं, पर कुछ पड़ोसी घर में आग लगाने का काम बहुत अच्छे से भी कर लेते हैं। उनमें से एक थी बिमला, जो अपने मोहल्ले के हर घर में सास बहू की लड़ाई कराती रहती थी। इस काम में बिमला से ज़्यादा एक्सपर्ट कोई नहीं था। मोहल्ले का हर एक व्यक्ति जानता था कि सास बहू और हर घर के किसी भी सदस्य में लड़ाई कराने में सबसे आगे है बिमला। खुद के घर में शांति रखती है और दूसरों के घर में लड़ाई। इसलिए बिमला से हर कोई बातें कम करना पसंद करता था। हमेशा अपनी बातों के जाल में फंसाकर हर घर में लड़ाई कराती रहती थी। और आजकल उसकी नज़र थी सविता जी और उनकी बहू पारुल पर। पारुल की शादी को अभी मुश्किल से छः महीने भी नहीं हुए थे और उसने सविता जी और पारुल की लड़ाई इस तरह कराना शुरू कर दी थी। अब तो हर दिन घर में महाभारत मची ही रहती थी। बिमला सविता को उसकी बहू के खिलाफ भड़का रही थी और वहाँ पारुल को भी उसकी सास के खिलाफ अच्छे से भड़का कर आ चुकी थी। पारुल घर पर सोचती, इस सास से तो मैं परेशान हो चुकी हूँ, पूरा मूड खराब कर दिया है। एक काम करती हूँ, अच्छे से गाने सुनती हूँ तो सिर को थोड़ा आराम मिलेगा। सोचते हुए पारुल ने अपने कानों में रीत लगाकर गाना सुनने लगी और बाहर सविता जी आ चुकी थी और वह दौर वैर बचाती जा रही थी, लेकिन पारुल कान में रीत लगाई हुई थी इसलिए उसे आवाज़ नहीं आती। थोड़ी देर में जब रीत निकाल कर मोबाइल रखती तो उसे दूर वैर बचने की आवाज़ आती। वही जाकर दरवाज़ा खोलती तो सासू माँ बाहर खड़ी हुई थी। तब सविता जी गुस्से में कहती, क्या कर रही थी तू? जरूर मोबाइल चला रही होगी, मोबाइल के आगे तो तुझे कुछ दिखता ही नहीं है ना।
मैं कब से धूप में खड़ी खड़ी दो बैर बजा रही हूँ, लेकिन तेरे कानों में जू तक नहीं रहेंगी। जानती हूँ तू तो मुझे पसंद भी नहीं करती, लेकिन तेरे इन नाटकों से मैं कहीं नहीं जाने वाली। पारुल ने कहा, हाँ बजा रही थी मोबाइल, आपके साथ रहूँगी तो मोबाइल ही एक साथी है जिससे मैं अपना दिन अच्छे से निकाल सकती हूँ, वरना आपकी रोज रोज की झिकझिक से तो परेशान हो चुकी हूँ। पारुल ने सविता जी को जवाब देते हुए कहा। तब सविता जी कहती, हे भगवान, कैसी बहू दी है तूने मुझे, साथी को पूरे छह महीने नहीं हुए और इसकी जबान तो देखो हर दिन बढ़ती ही जा रही है। तब पारुल ने कहा, आप रोज मुझ पर गुस्सा होंगी तो मैं क्या शांति से सुनती जाऊं? गलती मेरी हो तो भी आप मुझे सुनाइए और ना हो तो भी आप मेरी ही बुराई करेंगी। मैंने सब सुन लिया था कि आप बिमला काकी के सामने मेरी कितनी तारीफ कर रही थी। तब सविता जी ने कहा, हाँ हाँ, तू तो मेरे गुणगान गा रही थी बिमला के सामने, उसने मुझे सब कुछ बता दिया कि तू कितनी तारीफ करती है मेरी। हाँ कहा था मैंने कि बिमला काकी की बहू नसीब बारी है कि उन्हें इतनी अच्छी सास मिली जो अपनी बहू को समझती, लेकिन मेरी सास, मेरी सास तो दो मीठे बोर तक नहीं बोल सकती। पारुल कहती। तब सविता जी कहती, हाँ हाँ, तू तो मेरी सेवा में दिन रात रखी रहती है कि मैं तेरे लिए मीठे बोर बोलूं। अपनी तारीफ कराने का इतना शौक है ना तो पहले ऐसे काम कर जिसकी वजह से मैं तेरी तारीफ करूं। एक काम तो तू ढंग से कर नहीं सकती। बिमला की बहू अपनी सास की चौबीस घंटा सेवा करती है और तू तू तो मेरे साथ बैठकर दो कप चाय तक ना पिए। पारुल ने कहा, क्यों क्यों मैं आपके साथ चाय पीऊं अपनी बुराई सुनने के लिए? आपके पास होता है क्या मुझसे बात करने के लिए? सिर्फ मेरी बुराई और मेरे परिवार वालों की बुराई, आप कुछ और तो कर ही नहीं सकती। तब सविता जी ने कहा, कब की मैंने तेरे परिवार वालों की बुराई? तू ही अपने ससुराल वालों की बुराई करती फिरती है। मैं भी किसी की बुराई नहीं करती और ना ही मेरे संस्कार हैं। आप मजबूर करती हैं। हाँ तो तू भी मुझे मजबूर करती है, वरना मैंने तो क्या क्या सपने देखे थे। बहू आएगी तो उसे अपनी दोस्त बनाकर रखूंगी, बेटी की कमी पूरी हो जाएगी, लेकिन मेरा नसीब ही खराब था कि तुझ जैसी बहू मिली। तब पारुल ने कहा, तो मेरा कौन सा नसीब अच्छा निकला, आप जैसी सास पाकर मैंने भी सपने सजाए थे कि सास को माँ मानकर रहूंगी और बहुत कोशिश भी की, लेकिन आपका भी सुथनी कहाँ है। हाँ हाँ, तू तो बहुत सीधी है ना। दोनों सास बहू में बहसबाजी हो रही थी और सास बहू की आवाज़ बिमला के घर तक जा रही थी। बिमला सास बहू की लड़ाई की आवाज़ सुनती तो उसके मन को शांति मिलती और यहाँ सविता जी और पारुल के घर में अशांति छाई हुई थी। तभी सविता जी के बेटे और पति भी घर पर आते और सास बहू को लड़ता हुआ देख सविता जी के पति सुरेश कहते हैं, क्या है तुम दोनों का हर दिन किसी न किसी बात पर लड़ाई। तब सविता जी के बेटे पवन ने कहा, पारुल तुमसे कितनी बार कहा है कि शांत रहा करो। पारुल ने कहा, अपनी माँ को भी समझाओ। अरे मम्मी आप भी शांत हो जाइए, हम और पापा जब भी घर पर आते हैं तो आप दोनों की लड़ाई शुरू हो जाती है, जो हम दोनों को बिल्कुल भी पसंद नहीं। तब सविता जी ने कहा, तू तो सुनेगा ही बहू की, आखिर मेरी इस घर में सुनता ही कौन है। बिल्कुल सच कहती है बिमरा की बहू के आने के बाद बेटे पराये हो जाते हैं। तब सुरेश जी ने कहा, तुम आज फिर उस बिमरा से मिली, कितनी बार कहूँ तुमसे कि वह बिमरा लड़ाई कराने के लिए आती है, तुम्हें समझ में नहीं आता। पूरे मोहल्ले में तुमसे बातें करने के लिए कोई और नहीं जो उस बिमरा से बातें करती हो। सविता जी कहती, मैंने उसे नहीं बुलाया था, वह खुद आई थी, वह आई थी तो उसे भगा देती, सुरेश जी ने कहा। और तभी पवन कहता, पारुल तुमसे भी बिमरा काकी ने कुछ कहा होगा। तब पारुल ने कहा, हाँ कहा था, लेकिन कुछ गलत थोड़ी ना कहा है। तब सुरेश जी सविता जी से कहते, बहू तो नई नई है, लेकिन तुम तो अच्छे से जानती हो ना उस बिमरा का स्वभाव, जब तक वह किसी घर में लड़ाई ना कराते तो उसका खाना नहीं पचता। खुद की तो अपनी बहू से पानी की छाई ना बने और दूसरों के घर में सास बहू की लड़ाई कराती हैं। तब पारुल ने कहा, मम्मी जी तो कह रही हैं कि उसकी बहू मुझसे ज़्यादा अच्छी है। तब पवन ने कहा, तुम तो चुप ही रहो पारुल, शादी के पहले ही मैं तुमसे कह चुका था कि मेरी पड़ोस में रहने वाली बिमरा काकी से बचकर रहना, वही हम सबका जीना दुस्तर कर देंगी। पारुल कहती, मम्मी जी ने कहा था बिमरा काकी की बहू अच्छी है। तब सुरेश जी सविता जी से कहते हैं, अच्छी बहू वह भी बिमरा की, भूल गई जब हम बिमरा के घर गए थे तो बाहर खड़े हुए कितनी बार डोरबेल बजाते, लेकिन उसकी बहू ने दरवाज़ा तक नहीं खोला। जब बिमरा ऊपर से नीचे उतर कर आती तब दरवाज़ा खुला था और उसकी बहू वहीं पास में कुर्सी पर बैठकर लैपटॉप चला रही थी। और जब मैंने पूछा बहू तुमने दरवाज़ा क्यों नहीं खोला, तो कितनी अकड़ के साथ उसने जवाब दिया था, कोई फालतू नहीं हूँ मैं कि चाहे किसी के लिए दरवाज़ा खोलती रहूँगी। यह है बिमरा की बहू के संस्कार। और सिर्फ इतना ही नहीं, हमें देखते ही साथ ऊपर अपने कमरे में चली गई दरवाज़ा खोलने के लिए, तो वह नहीं उठ सकती थी, लेकिन हमें देखती ही साथ कैसे ऊपर चली गई। हमारा कितना अपमान हुआ था उस दिन, और हमसे ज़्यादा अपमान बिमरा का हुआ था। उसकी बहू तो किसी से दो अच्छे शब्द नहीं बोल सकती है, हमारी बहू तो फिर भी हमारी परवाह करती है, हमारे पड़ोसियों के साथ हंसकर अच्छे से बात करती है, उसका पल्लू हमेशा सिर पर रहता है और हम सब के लिए भी अच्छा ही सोचती है। और बिमरा की बहू तो जीन्स टॉप और कैफरी में घर के बाहर घूमती है। तभी सविता जी ने कहा, तो इसने भी तो बिमरा को एक अच्छी सास कहा। तभी पवन पारुल से कहता, पारुल किस गलतफहमी में हो तुम, बिमरा काकी और अच्छी सास, वह तो अपनी बहू से अच्छे से बात तक नहीं करती, सिर्फ दूसरों को दिखाने के लिए ही उन दोनों सास बहू में बनती है, वरना घर के अंदर तो वह एक दूसरे से बोले तक ना। उनकी बहू गिनकर उनकी रोटी बनाती और सास चुपचाप वही रोटी खा लेती है। घर के अंदर तो बिमला काकी की हिम्मत भी नहीं कि वह अपनी बहू से कुछ कह सके और इसलिए दूसरों के घरों में लड़ाई कर कर अपने मन को शांति देती हैं। दोनों सास बहू एक जैसी हैं, वही दोनों का मकसद एक ही है, दूसरे के घर में लड़ाई कराना। इसलिए मैं आप दोनों से कहता हूँ, बिमला काकी से बात नहीं करें तो अच्छा। यही सब सुन कर सुरेश जी कहते, पवन बिल्कुल सही कह रहा है, हम सबको आखिर किस चीज़ की कमी है, कोई दुख नहीं है हमारी ज़िंदगी में, तो क्यों आपस में लड़कर घर का माहौल ख़राब करती हैं और इससे घर में अशांति बनी रहती। एक दूसरे को समझने की कोशिश करो, इससे तुम दोनों भी खुश रहोगे और हम भी खुश रहेंगे और हमारा परिवार हंसी खुशी रहेगा। अरे हम तो इतने भी खुश रह सकते हैं कि दूसरे हमें देखकर जरें, दूसरों की बातों में आकर हम क्यों लड़ें। और सुरेश जी कहते हैं, मेरी पत्नी और मेरी बहू दोनों ही बहुत अच्छे हैं, दोनों सास बहू अच्छी सास बहू बन सकते हैं। सुरेश जी और पवन की बातें सविता जी और पारुल को अच्छे से समझ में आ जाती और पारुल अपनी सास से कहती, सॉरी मम्मी जी, मुझे आपसे इस तरीके से बात नहीं करनी थी। तभी सविता जी ने कहा, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं, मुझे भी बिमला की बातों में नहीं आना चाहिए था, मैं तो उसे बहुत अच्छे से जानती हूँ, फिर भी उसकी बातें सुनी और तुमसे भी उसकी जान पहचान कराई। अब जो हो गया सो हो गया मम्मी जी, आज के बाद हम सास बहू कभी भी नहीं लड़ेंगे। हाँ बेटा, यदि कोई गलतफहमी हुई भी तो आपस में बात कर कर सुलझा लेंगे, किसी भी गलतफहमी को मैं बढ़ने नहीं देंगे। जी मम्मी जी, पारुल ने कहा। आप सभी बैठी, मैं आप सभी के लिए अभी गरम गरम रोटी बनाकर लेकर आती हूँ। कहकर पारुल रसोई में जाती। सविता जी भी उसकी मदद कराने के लिए जाती। उस दिन के बाद सविता और पारुल में कभी भी मनमुटाव नहीं हुआ। छोटी मोटी नोकझोंक हुई तो दोनों ने आपस में मिलकर उसे सुलझा लेती। अब ज़्यादा वक्त तक तो अब सास बहू एक दूसरे से रूठ कर भी नहीं रह सकती थी और दोनों की दोपहर की चाय एक साथ पी जाती और दोनों बहुत बातें करती। ऐसा नहीं था कि बिमला ने सविता जी और पारुल को एक दूसरे के खिलाफ भड़काना बंद कर दिया था। आज भी जी बिमला अपनी पूरी कोशिश करती है, लेकिन सविता जी और पारुल बिमला की एक भी बात नहीं सुनती। बिमला कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेती सविता जी और पारुल से बातें करने का। मौका मिलते ही साथ सास की बहू से और बहू की सास से बुराई करना भी शुरू कर देती, लेकिन सविता जी और पारुल किसी भी बात पर भरोसा नहीं करती। रिश्ते बहुत अनमोल होते हैं, इन्हें दूसरों की बातों में आकर ना तोड़ें। उम्मीद करती हूँ आज की यह कहानी आप सभी को पसंद आई होगी। कहानी पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कहानी को शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे यह कहानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और बिमला काकी जैसी पड़ोसन से सास बहू बच सके। Thanks for watching.